हेलो फ्रेंड्स, मेरे किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं शेयर करने वाली हूँ आलू गोभी मटर की बहुत ही सुपर टेस्टी सब्ज़ी, एकदम झटपट और आसान तरीके से। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। इसके लिए ful gobhi को मैंने काट लिया है। इसे ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है। हलवाई भी ऐसे गोभी को बड़े बड़े टुकड़ों में काटते हैं।
और अब गोभी को क्लीन करने के लिए मैंने यहाँ पे पानी गर्म कर लिया है। मैं उसमें गोभी को ऐड कर लेती हूँ। इससे जो गोभी में कीड़े वगैरह रहते हैं वो ख़त्म हो जाते हैं।
इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी छोटी चम्मच नमक को भी ऐड कर लेते हैं। हल्दी एंटीबायोटिक होती है, उससे जो गोभी में कीड़े होंगे वो ख़त्म हो जाएँगे और गोभी अच्छे से क्लीन हो जाएगी।
और नमक की वजह से गोभी जब हम खाएँगे तो वो अंदर से भी फीकी नहीं लगेगी।
दो मिनट बाद हम गोभी को बाहर निकाल लेते हैं और इसे दो से तीन बार अच्छे से धोकर साफ़ कर लेंगे।
और अब ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो उसके लिए यहाँ मैंने अदरक, लहसुन और हरी मिर्च ले लिया है, उसे मिक्सर जार में ऐड कर लेते हैं। इसमें पंद्रह से बीस कली लहसुन है, लहसुन की मात्रा मैंने अधिक ली है। और हरी मिर्च है तीन से चार और अदरक का एक टुकड़ा है।
और इसी के साथ कुछ इसमें खड़े मसाले भी ऐड कर लेते हैं। थोड़ी सी जावित्री, एक टुकड़ा दालचीनी, दो छोटी इलायची, दो लौंग, आठ से दस दाने काली मिर्च के और आधी छोटी चम्मच ज़ीरा है। सबको ऐड कर लेती हूँ। और दो चम्मच यहाँ पे मैंने साबुत धनिया के बीज ले लिए हैं और एक प्याज को भी चॉप करके इसमें डाल दिया है। और अब इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल दिया है। और इसी के साथ हम इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच काश्मीरी रेड चिली पाउडर डालकर इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। इसका हमें एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे पीस लिया है। और यहाँ गोभी को मैंने अच्छे से धो लिया है और तीन से चार मीडियम साइज़ के आलू हैं जिसे मैंने ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में काट लिया है। इस सब्ज़ी को हम cooker में बनाने वाले हैं, इसलिए मैंने आलूओं को ऐसे बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है, नहीं तो ये ज़्यादा मैशी हो जाएँगे। और अब यहाँ गैस पे cooker चढ़ा दिया है और इसमें हम तीन से चार चम्मच सरसों का तेल ऐड कर रही हूँ। हमारे यहाँ यूपी यानी अयोध्या में ज़्यादातर हम सब्जियों को सरसों तेल में ही बनाते हैं, लेकिन आप किसी और कुकिंग ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये सब्ज़ी सरसों तेल में ही ज़्यादा अच्छी बनती है। और सबसे पहले हम इसमें गोभी को ऐड करेंगे और गोभी को फ्राई कर लेंगे। गोभी को फ्राई करके सब्ज़ी बनाने से सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बनती है और ये गोभी मैशी भी नहीं होती है। गोभी में जब तक गोल्डन कलर नहीं आ जाता है तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट भूनने के बाद गोभी में गोल्डन कलर आ गया है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। और मैंने इसमें दो से तीन चम्मच तेल और ऐड किया है। हम इसमें आलू को भी फ्राई करेंगे। इस तरह से आलू को फ्राई करने से सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनती है और आलू खाने में भी अच्छे लगते हैं। और अब आलूओं को भी दो से तीन मिनट तक फ्राई करेंगे, जब तक कि इस पर एक ब्राउन कोटिंग नहीं आ जाती है। और अब आलूओं को भी बाहर निकाल लेती हूँ।
और अब तड़का लगा लेते हैं। तो उसके लिए दो तेज़पत्ता, एक बड़ी इलायची को तोड़ के डाला है मैंने और एक सूखी लाल मिर्च और आधी छोटी चम्मच ज़ीरा ऐड किया है। और यहाँ तीन मीडियम साइज़ प्याज है जिसे मैंने बारीक चॉप कर लिया है, उसे भी ऐड कर लेती हूँ। और अब प्याज को भी दो से तीन मिनट तक भून लेते हैं, जब तक कि इनका कलर चेंज नहीं हो जाता है, ये गोल्डन नहीं हो जाते हैं।
प्याज को अच्छी तरह से भूनना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि इसमें ज़रा भी कच्चापन रहा तो फिर सब्ज़ी का टेस्ट ख़राब हो जाता है।
प्याज को हमेशा हाई फ्लेम पे भूनें, इससे जल्दी से भुन जाते हैं। और प्याज अब गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, अब इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं जो हमने पीस के रखे थे। और अब मसालों को भी हम चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भुनेंगे, जब तक कि इसमें से तेल अलग नहीं होने लगता है। इस सब्ज़ी को आप कढ़ाई में बना सकते हैं, लेकिन उसमें समय ज़्यादा लगता है। और इस तरह cooker में बनाने से इस सब्ज़ी को हम पंद्रह से बीस मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं। और अब इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। तो एक चम्मच मैंने इसमें सब्ज़ी मसाला ऐड किया है और एक चम्मच धनिया ज़ीरे का पाउडर ऐड किया है। और इसी के साथ टमाटर को भी ऐड कर लेते हैं। तीन मीडियम साइज़ टमाटर को मैंने चॉप करके डाला है और इसी के साथ नमक भी ऐड कर लेते हैं। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे डेढ़ से दो मिनट तक भून लेंगे। और इसे हम कवर करके दो से तीन मिनट तक कुक करेंगे। इससे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे और मसाले भी अच्छे से भुन जाएंगे।
यहाँ हमें सीटी नहीं लगाना है, बस जस्ट कवर करना है।
और अब दो मिनट बाद चेक करते हैं। आप देख सकते हैं कि मसाले अच्छे से भुन गए हैं और टमाटर भी सॉफ्ट हो गए हैं। और अब हम इसमें मटर ऐड कर लेते हैं। और इसी के साथ मैं यहाँ पे कसूरी मेथी ऐड कर रही हूँ। मैं पहले डालना भूल गई थी, आप पहले भी डाल सकते हैं। कसूरी मेथी को हाथों से क्रश करके डालेंगे, इससे इनका फ्लेवर और इन्हेंस होके आता है। मैंने यहाँ पे फ्रेश मटर का इस्तेमाल किया है, आप फ्रोज़न मटर का भी यूज यहाँ पे कर सकते हैं,
लेकिन फ्रेश मटर से ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है।
और अब गोभी और आलू को भी इसमें ऐड कर लेते हैं। और अब आलू गोभी को भी मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और इसे हम एक से दो मिनट तक और भून लेते हैं। मसाले जितने ही अच्छे से भुनेंगे, सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी बनती है। और अब पानी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं सिर्फ आधी गिलास पानी ऐड कर रही हूँ, क्योंकि मैं ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बना रही हूँ। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्ज़ी चाहिए तो पानी आप थोड़ा और बढ़ा लीजिएगा। और वैसे भी cooker में पानी कम ही लगता है। ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी और बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपने एक बार इस तरह से इस सब्ज़ी को बना लिया तो हमेशा आप ऐसे ही सब्ज़ी बनाना पसंद करेंगे। और अब cooker का ढक्कन बंद करेंगे और एक सीटी लगा लेंगे। एक सीटी में ही हमारी सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। उससे ज़्यादा सीटी मत लगाइएगा, नहीं तो सब्ज़ी ओवर कुक हो जाएगी। और एक सीटी के बाद हम cooker को अपने आप ठंडा होने देंगे, फिर उसे खोलेंगे। Cooker अब ठंडा हो गया है, उसे खोलते हैं।
और देखिए, आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी बिल्कुल तैयार है। जैसी सब्ज़ी हम शादियों में जाके खाते हैं या हलवाई लोग बनाते हैं, बिल्कुल वैसी ही सब्ज़ी बनी है। और अब गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। मुझे तो ये सब्ज़ी स्टीम राइस से बहुत ही ज़्यादा पसंद है। आप भी इसे ऐसे ही बनाइए, खाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Bye bye, take care.